Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। My name is Neha Verma from Magnet Brain. So students, Magnet Brain एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको किंडरगार्टन मींस केजी से class 12 तक आपको आपके पूरे syllabus का वीडियो मिलता है, वो भी 100% फ्री। यस स्टूडेंट्स, यहां से पढ़ाई करने का, यहां से वीडियो देखने का आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना पड़ता। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पढ़ाई। स्टूडेंट्स, आज हम कर रहे हैं कक्षा एक hindi में पाठ 19। हाँ स्टूडेंट्स, बस ये तो हमारा अब आखिरी पाठ है। पाठ 19 मतलब 10 और 9 मतलब 19। और आज के हमारे पाठ का नाम है हाथी चल्लम चल्लम, माने हाथी चला भाई चला, हाथी चल्लम चल्लम, है ना, है ना मजेदार पाठ। अब देखो पाठ का जो नाम है वो ही इतना मजेदार है, तो सोचिए पाठ कैसा होगा। तो चलो पाठ देखते हैं क्या है हमारा हाथी चल्लम चल्लम, है ना स्टूडेंट्स। तो ये जो पाठ है इसमें कुछ बच्चे, आपके जैसे कुछ प्यारे प्यारे बच्चे हाथी की सवारी कर रहे हैं। सवारी माने हाथी पर बैठकर घूम रहे हैं, ठीक है। और वो बहुत खुश हैं क्योंकि वो हाथी पर बैठे हैं, लंबे चौड़े ऊंचे हाथी पर। आप कभी बैठे हैं हाथी पर? आपने कभी सवारी करी है हाथी की? तो चलिए इस पार्ट से देख के, इस पार्ट को पढ़कर हम हाथी को इमेजिन कर पाएंगे कि हाथी कैसा होता है और हाथी की सवारी करने पर कैसा लगता है, है ना स्टूडेंट्स। तो पाठ पढ़ेंगे, पाठ बड़ा मजेदार है पढ़ने में, है ना। बार बार हम दोहरा के पढ़ेंगे तो हमें बहुत मजा आएगा। ओके स्टूडेंट्स, चलो रीड करते हैं। हल्लम हल्लम हौदा, हल्लम हल्लम हौदा, हाथी चल्लम चल्लम। हल्लम हल्लम हौदा, हौदा क्या होता है? हाथी पर बैठने की जगह, जहां पे सवारी करते समय बैठते हैं। तो ये जो चीज होती है ना स्टूडेंट्स, इसको बोलते हैं हौदा। क्या बोलते हैं हम? हौदा। ये जो चीज होती है ये क्या होती है? हौदा। माने हाथी के ऊपर बैठ के जिस चीज पर सवारी करते हैं उसे बोलते हैं हौदा। हल्लम हल्लम हौदा, हाथी चल्लम चल्लम, माने हिल रहा है हौदा और हाथी चल रहा है, है ना। हम बैठे हाथी पर, हाथी हल्लम हल्लम, है ना। बच्चे कहाँ बैठे हैं? हाथी के ऊपर बैठे हैं और हाथी हिल हिल के चल रहा है। हाथी ऐसे बिल्कुल हिल हिल के चलता चलता है ना, तो हल्लम हल्लम हौदा, हाथी चल्लम चल्लम। हम बैठे हाथी पर, हाथी हल्लम हल्लम, है ना। तो बच्चे कहाँ बैठे हैं? हाथी के ऊपर जो हौदा होता है उस पर बैठे हैं और बहुत खुश हैं। लंबी लंबी सूंड फटाफट, लंबी लंबी सूंड फटाफट। तो हाथी की सूंड कैसी होती है? लंबी लंबी, फटर फटर। अब जब हाथी हिल हिल के चल रहा है उसकी सूंड भी ऐसे हिल रही है और कैसी आवाज आ रही है? फटर फटर, है ना स्टूडेंट्स। तो लंबी लंबी सूंड फटाफट, फटर फटर, ये आवाज आ रही है उसकी सूंड हिलने की।
लंबे लंबे दांत खटाखट। अब हाथी के दांत देखिए कितने लंबे होते हैं, है ना? हाथी के दांत बहुत लंबे। ये है हाथी की सूंड, ये है हाथी के दांत, ऐसे दो बड़े बड़े दांत होते हैं। तो सूंड कैसे हिल रही है? फटर फटर। और दांत कैसे हिल रहे हैं? खटर खटर, है ना स्टूडेंट्स? लंबे लंबे दांत खटाखट खटर खटर। तो सूंड भी हिल रही है, दांत भी हिल रहे हैं। भारी भारी मूंड मटकता, मूंड माने सर। अब हाथी जब चल रहा है तो उसका सर ऐसे ऐसे मटक रहा है। भारी भारी मूंड मटकता झम्मम झम्मम। हाथी का सर कैसे हिल रहा है? झम्मम झम्मम, है ना स्टूडेंट्स? हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम, हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम। तो देखा आपने बच्चे कहाँ बैठे हैं? हाथी के ऊपर बैठ के सवारी कर रहे हैं और हाथी हिल हिल के चल रहा है। हाथी की सूंड हिल रही है, कैसे? फटर फटर। हाथी के दांत कैसे हिल रहे हैं? खटर खटर। और हाथी का मूंड कैसे हिल रहा है? झल्लम झल्लम, है ना स्टूडेंट्स? तो हल्लम हल्लम हौदा, हौदा माने वो चीज जिस पर बैठकर सवारी की जाती है हाथी पर, हाथी पर, ठीक है। हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलो, पर्वत जैसी धै थुलथुली, पर्वत जैसी धै, धै माने शरीर। हाथी का शरीर कैसा होता? पर्वत जैसा, पहाड़ जैसा, इतना बड़ा, है ना। तो क्या है? पर्वत जैसी धै थुलथुली। हाथी को कभी आपने पास से देखा है? ऐसे हाथी की स्किन ऐसे हिलती है पूरी, थुलथुली, थुलथुली माने जो हिलती है चलते चलते। तो पर्वत जैसी धै थुलथुली थलल थलल। तो कैसी हिल रही है हाथी की, पूरा शरीर कैसे हिल रहा है? थलल थलल, है ना स्टूडेंट्स? हालर हालर देह हिले, मतलब हालर हालर देह हिले, पूरा शरीर हिल रहा है हाथी का। जब हाथी चलल, जब हाथी चल रहा है तो हाथी का पूरा शरीर हिल रहा है ऐसे ऐसे करके। ओके स्टूडेंट्स, खंबे जैसे पांव धपाधप। अब इतना बड़ा हाथी, उसके पांव भी इतने बड़े कैसे? खंबे जैसे। वो कैसे जमीन पर चल रहे हैं? धपा धप। माने जब हाथी चल रहा है तो कैसी आवाज आ रही है? धपा धप। किसमें से? हाथी के पांव में से। खंबे जैसे पांव धपा धप, बढ़ते धमम। पांव कैसे चल रहे हैं? धपा धप, ठीक है। हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम, ठीक है। हाथी जैसी नहीं सवारी, मतलब हाथी की सवारी जैसी तो कोई सवारी है ही नहीं। अग्गड़ बग्गड़, हाथी जैसी नहीं सवारी अग्गड़ बग्गड़, पीलवान पुच्छन बैठा है बांधे पगड़। पीलवान माने जो हाथी के ऊपर बैठता है ना, ये देखिए, ये जो बैठ के हाथी को चला रहा है, इसे क्या बोलते हैं? पीलवान। पीलवान बैठा हुआ है पगड़ी पहनकर ऊपर, है ना। तो पीलवान हाथी को कंट्रोल करता है, वो हाथी को बताता है यहां चलो, यहां चलो, ठीक है। तो इसको जो हाथी को चलाता है उसे क्या बोलते हैं? पीलवान। वो क्या बैठा हुआ है? पगड़ी पहनकर बैठा हुआ है सर पर, ठीक है स्टूडेंट्स। पीलवान पुच्छन बैठा है बांधे पगड़, माने पीलवान बैठा है वो पीछे पगड़ पहनकर, माने पगड़ी पहनकर, ठीक है। चलो उसके बाद बैठे बच्चे बीच सभी हम डग्गम डग्गम, और बीच में जो हौदा है वहां पे सारे बच्चे बैठे हैं और डग्गम डग्गम हिल रहा है हाथी। हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम, ठीक है। दिन भर घूमेंगे हाथी पर। अब बच्चे तो हाथी की सवारी करने बैठे हैं, तो दिन भर घूमेंगे हाथी पर। हल्लर हल्लर, दिन भर घूमेंगे हाथी पर हल्लर हल्लर। हाथी दादा जरा नाच दो। अब बच्चे क्या बोल रहे हैं? हाथी दादा जरा नाच तो दो, है ना। थलर थलर, कैसे नाचोगे? थलर थलर नाचोगे। अरे नहीं, हम गिर जाएंगे धमम धमम। तो बच्चे क्या बोल रहे हैं? पहले बोल रहे हैं अरे हाथी दादा जरा नाच के तो दिखा दो। फिर बच्चों को याद आया कि अगर हाथी दादा नाचेंगे तो सारे बच्चे नीचे गिर जाएंगे। हाथी दादा कैसे नाचेंगे? थलर थलर। और बच्चे कैसे नीचे गिरेंगे? धमम धमम, है ना स्टूडेंट्स। तो हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम, है ना स्टूडेंट्स। तो मजेदार था ना पाठ। हर लाइन में आपको आवाजें दी गई हैं, जैसे हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम। तो हर लाइन में, हर जो भी आप पढ़ते हो, हर पंक्ति में नीचे कुछ आवाजें दी गई हैं, है ना। तो थी ना मजेदार कविता स्टूडेंट्स। तो चलो एक बार ये कविता फिर से पढ़ते हैं। हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम, हम बैठे हाथी पर हाथी हल्लम हल्लम, लंबी लंबी सूंड फटाफट फटर फटर। सूंड कैसी आवाज कर रही है? फटर फटर। लंबे लंबे दांत खटाखट खटर खटर, भारी भारी मूंड मटकता झमम झमम, हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम। उसके बाद पर्वत जैसी धै थुलथुली थलर थलर, हालर हालर धै हिले धीरे धीरे धै हिले, जब हाथी चलल, माने जब हाथी चला उसका पूरा शरीर हिलता है। खंबे जैसे पांव धपाधप बढ़ते धमम हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम, हाथी जैसी नहीं सवारी अग्गड़ बग्गड़, पीलवान पुच्छन बैठा है बांधे पग्गड़। पीलवान माने जो हाथी को कंट्रोल करता है, जो हाथी को चलाता है। बैठे बच्चे बीच सभी हम डग्गम डग्गम, हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम। दिन भर घूमेंगे हाथी पर हल्लर हल्लर, हाथी दादा जरा नाच दो, हाथी दादा जरा नाच दो थलर थलर। अरे नहीं हम गिर जाएंगे धमम धमम, हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम। है ना स्टूडेंट्स? तो इस पूरे पाठ में हमने क्या देखा, बच्चे बहुत खुश हैं, बहुत उत्साही हैं, बहुत उमंग से भरे हुए हैं कि हम हाथी की सवारी करेंगे। और वो हाथी की सवारी पे, हाथी पे जो हौदा है उस पर बैठते हैं और पूरा हाथी के बारे में बताते हैं कि जब हाथी चलता है तो हाथी की सूंड हिलती है और वो क्या आवाज करती है, हाथी के दांत हिलते हैं, हाथी का पूरा सिर हिलता है और हाथी का पूरा शरीर जो इतना भारी भरकम शरीर है पूरा शरीर हिलता है। और जब हाथी अपने भारी भारी पांव रखता है तो कैसी आवाज आती है, है ना स्टूडेंट्स? उसके बाद बच्चे बोल रहे हैं कि हाथी की सवारी जैसी तो कोई सवारी है ही नहीं और हम आज दिन भर हाथी पर बैठकर घूमेंगे। उसके बाद बच्चे बोल रहे हैं हाथी दादा जरा नाच के दिखा दो। फिर बच्चों को याद आता है कि अगर हाथी दादा नाचे तो हम तो गिर जाएंगे। कैसे गिरेंगे? धमम धमम, है ना स्टूडेंट्स? तो इस पूरे पाठ में हाथी की सवारी के बारे में बताया गया है कि हाथी की सवारी बड़ी मजेदार है, लेकिन हाँ बहुत डर लगता है जब हाथी की सवारी पर बैठते हैं तो, है ना स्टूडेंट्स? तो आप भी जब भी आपको मौका मिले हाथी की सवारी जरूर करिएगा और इस पाठ को याद करिएगा, हल्लम हल्लम हौदा हाथी चल्लम चल्लम। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये था हमारा पाठ 19 हाथी चल्लम चल्लम, है ना। तो इस पाठ का पूरा explanation आपको Magnet Brains की वेबसाइट पर मिल जाएगा। गूगल करो, उस पर हमारी वेबसाइट डालो, ये पेज ओपन होगा। यहाँ पे class 1 पे क्लिक करिए स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे आपके class 1 के सारे सब्जेक्ट, सारे टॉपिक्स ओपन होंगे। इसमें hindi rimjhim book पे जाइए और यहाँ पे स्टूडेंट्स आपके सारे टॉपिक्स आ जाएंगे chapter wise from the first chapter. ठीक है, तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हमने आपका पूरा पाठ 1 से पाठ 19 तक पढ़ लिया है। ठीक है, इसका जो अभ्यास है वो हम Next Video में करेंगे। और स्टूडेंट्स ये सब कुछ आपको मिलता है Magnet Brains पर। यहाँ पर स्टूडेंट्स आपको केजी से class 12 तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है, राइट? सो स्टूडेंट्स ये था पाठ हाथी चल्लम चल्लम। ठीक है, पाठ अच्छे से रीड करो, फिंगर रख रख के रीड करो, बहुत मजा आएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, इसका अभ्यास हम Next Video में करेंगे। Till then bye bye, take care.